हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में, जो कि आप सभी के चैनल एक ही लक्ष्य पर मैं लेकर आया हूं। दोस्तों, इस वीडियो में बहुत ही बड़ा अपडेट आप सभी के लिए ssc से रिलेटेड, यानी कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के अंदर आपके एग्जाम से रिलेटेड डेट्स जो है वो आउट हो चुके हैं। मैं आपको बताऊं, यहाँ पे हमारा जो अभी 27 मार्च तक जो है आपके ssc phase 11 के फॉर्म फिलअप थे, उसके लिए भी अपडेट्स आ चुके हैं। यानी कि हमारा फॉर्म फिलअप तो हो चुका था, अब एग्जाम के डेट की वेट हो रही थी। साथ ही हमारा सीजीएल यानी कि कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल के एग्जाम के लिए भी हमारा डेट के लिए वेट हो रही थी कि हमारा उसका जो डेट है उस एग्ज़ाम से रिलेटेड कब आएगा। यहाँ पे 5 एग्ज़ाम ऐसे हैं जो आपके मई, जून और जुलाई इन तीनों महीने के अंदर होने वाले हैं, जिसके लिए फॉर्म फिलअप अभी चल रहे हैं, कुछ के चलने वाले हैं, मतलब ऐसे ही अभी ऑन गोइंग है, जिनके चल रहे थे और ख़त्म भी हो चुके हैं। जैसे कि आपको पता होगा ssc में आपका फेज़ 11 वाला जो है 27 मार्च को उसकी डेट जो है वो क्लोज हो चुकी थी फॉर्म फिलअप की। हालांकि हमने उसके बारे में भी डिस्कस किया था। अब हम इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बेसिकली कि आपके लिए अब आप जो है अपना डेट देख सकते हैं कि यानी आपको ये पता रहेगा कि एक्चुअल में क्या डेट है, किस दिन आपको एग्ज़ाम देने जाना है। जैसे कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, ये हम देख पा रहे होंगे आसानी से कि 29 ऑफ मार्च का ये notice है, यानी कि आज की डेट का ये हमारा notice है। इसको हम पूरा डिस्कस कर लेते हैं एक बार हाईलाइट करके। देखिए, ये हमारा आज का notice है 29 ऑफ मार्च का, जिसके अंदर स्केड्यूल ऑफ एग्जामिनेशन का लिखा हुआ है। इसमें सारे एग्ज़ाम का नहीं है, मतलब कि पूरे साल जो एग्ज़ाम होने वाले उसका नहीं है। हालांकि उसके लिए टेंटेटिव कैलेंडर जो था एग्जामिनेशन का, वो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, ये पहले आ चुका था, लेकिन अभी भी हमारा ये हमारा टेंटेटिव कैलेंडर है, मतलब कि ये हमारा एक्चुअल कैलेंडर नहीं था। एक्चुअल कैलेंडर हमारा कब होता है, हमारे को एग्जाम से पहले बताया जाता है कि ये डेट हमारी एक्चुअल में होने वाली है। तो उसी हिसाब से अभी पूरे ईयर का नहीं, सिर्फ 5 ऐसे जो है आपके एग्ज़ाम हैं जिससे रिलेटेड जो है अपडेट्स आ चुके हैं, जिसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। जैसे कि आपको दिखाऊं मैं, देखिए ये हमारा टेंटेटिव कैलेंडर है। टेंटेटिव कैलेंडर मतलब समझते हैं जो हमारा पहले आ चुका था 2023 और 24 में किस तरीके से कौन-कौन से दिन कौन-कौन से महीने में एग्ज़ाम होगा वो हम डिस्कस कर लेते हैं। हमारे को पता है कि डेट ऑफ एडवर्टाइजमेंट, मतलब कि उसके अंदर जिस पोस्ट के लिए हम बात कर रहे हैं, जिस फील्ड के अंदर हम बात कर रहे हैं, उसके लिए कब हमारा एडवर्टाइजमेंट आया था, मतलब कब हमारे लिए एडवर्टाइजमेंट आने वाला था, कब हमारे लिए नोटिफिकेशन आने वाला था उस एग्जाम से रिलेटेड। कि उस जैसे कि सपोज मानिए यहाँ पे लिखा हुआ है कांस्टेबल जीडी CAPF के अंदर और NIA SSF and rifleman GD in Assam Rifles examination 2022 के लिए आपको पता होगा कि 27 अक्टूबर 2022 में एडवर्टाइजमेंट आया था और उसकी जो है 30 नवंबर को जो है उसके फॉर्म फिलअप क्लोज हो गए थे। तो इस तरीके से हमारा आ गया था। से, सेम इसी तरीके से एग्जाम की डेट भी बताई गई थी, जनवरी फरवरी 2023 के अंदर हो जाएगा। सेम इसी तरीके से हम देख सकते हैं। और हमारा सी एच एसएल के लिए, यानी कि combined higher secondary level examination का टीयर वन का एग्जाम जो है वो हमारा मार्च के महीने में, यानी इस महीने में होना है और चल रहा है या हो भी चुके हैं बहुत से। तो आपको पता होगा टीयर वन की बात हो रही है। इसी तरीके से मल्टीटास्किंग का भी लिखा हुआ है, अप्रैल के अंदर इसका एग्जाम होने वाला है टीयर वन का। सेम इसी तरीके से हम देख सकते हैं टीयर वन के सीजीएल के एग्जाम जो है वो जून जुलाई 2023 में होंगे। तो इसी में से हमारे चार पांच ऐसे एग्जाम है जिसके लिए आ चुका है हमारा एक्चुअल और फाइनल डेट्स आ चुकी है, मतलब उस दिन हमारा एग्जाम होगा। हालांकि इन दोनों को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा मैं आसानी से दोनों नोटिस को, जिससे कि आप देख सकें अच्छे से एक एक डेट जो आपके एग्जाम से रिलेटेड रहेगा। हम बात कर लेते हैं अब नेक्स्ट जो फाइनल आज का नोटिस हमारा वो ये है। जैसे कि आप देख सकते हैं, the commission has decided to conduct following examination in May, June and July. वही मैंने आपके बात करी जो मई, जून, अगस्त और जुलाई, इसी तरीके से बात करा मैंने, चार दो से तीन महीने जो आपके होने वाले हैं मई, जून, जुलाई, इसके अंदर जो एग्जाम होने वाले हैं आपके एसएससी के, वो जितने भी हम आपका स्टाफ सिलेक्शन कमीशन आपके मई, जून, जुलाई में जो भी एग्जाम कराने वाला है या कराएंगे, तो उसके लिए आपका देख सकते हैं नेम ऑफ एग्जामिनेशन भी लिख के दिया हुआ है यहाँ पे, मल्टीटास्किंग एन एस वो एन टी स्टाफ एग्जामिनेशन 2022 का। आपको पता होगा 22 का जो सेशन होता है उसके एग्जाम 23 में होते हैं, 23 का जो होता है उसके एग्जाम 24 ईयर में होते हैं, क्योंकि एकेडमिक ईयर इनका इस तरीके से चलता है, क्योंकि वहाँ पे जिस तरीके से रिक्रूट होते हैं उनकी जब टाइम पीरियड खत्म होता है उसके बाद नेक्स्ट जो है बैच को, नेक्स्ट लोगों को जो है लिया जाता है उसके लिए वहाँ पे आपके जॉब करने के लिए। तो मल्टीटास्किंग मैं आपका नॉन टीचिंग के स्टाफ के लिए आपको दिखा दूँ, एग्जामिनेशन जो होने वाला है वो आपका दो स्लॉट में होगा। पहला आपको बता दूँ कि दो मई से लेके 19 मई 2023 तक होगा पहला स्लॉट, मतलब इसके बीच में लोगों का एग्जाम हो जाएगा। और बाकी जो है बाकी लोगों का एग्जाम जो होगा वो होगा आपका 13 जून से लेके 20 जून तक। ये आपका जो है जून के 13 जून से 20 जून के वाले एक हफ्ते के अंदर वो हो जाएगा। सेम अगर मैं बात करूँ sub inspector in Delhi police and central armed police forces examination जो टीयर टू का है, आपको पता होगा टीयर वन का एग्जाम जिनका हो चुका है उनको ये बात पता होगी अब हमारा टीयर टू का एग्जाम होने वाला है। जो टीयर टू का एग्जाम है और सब इंस्पेक्टर के लिए दिल्ली पुलिस के अंदर और सी ए पी एफ के अंदर टीयर टू का एग्जाम जो है वो आपका होने वाला है सेकेंड ऑफ मई, यानी कि 2 मई 2023 के अंदर ये एग्जाम होगा। ये एक्चुअल डेट है, फाइनल डेट है। आप देखिए आगे कोई चेंज होता है तो वो हमारे को यहीं वेबसाइट पे पता लगता है, लेकिन आपको ये पक्का हो गया है कि हमारी डेट आ चुकी है, यानी हमारा एग्जाम इसी दिन होगा। आप यही मान के चलिए, बाकी जो होता है अपडेट वो तो आपको मिल ही जाता है। आपको बताऊँ अगर combined higher secondary level examination tier two के लिए, यानी आपका सी एच एस एल की बात करूँ मैं, यहाँ पे जो आपका थर्ड वाला दिख रहा है सी एच एस एल का, उसके अंदर बोला गया है कि वो आपका ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जून को होने वाला है एग्जाम। सेम इसी तरीके से हमारे जो फॉर्म फिलअप हुए थे, हमने जो अपना फेज़ इलेवन के लिए बात करी थी सिलेक्शन पोस्ट एसएससी के अंदर सिलेक्शन पोस्ट एग्जामिनेशन में अलग अलग पोस्ट थे, अलग अलग डिपार्टमेंट थे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के, हमने सबकी बात करी थी वहाँ पे। तो उसके लिए एंड सिलेक्शन पोस्ट लद्दाख और ऐसी जगहों के लिए भी यहाँ पे बात हुई थी। तो इसमें जो है हमारा 27 जून से लेके 30 जून तक हमारे लिए इसका एग्ज़ाम हम दे सकते हैं। यानी इसके लिए भी हमारे पास चार दिन है हमारे पास, इस ये एग्ज़ाम भी हमारा चार दिनों के अंदर कंडक्ट किया जाएगा। अलग अलग दिन में अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग सब्जेक्ट का एग्ज़ाम होने वाला है। सेम इसी तरीके से combined graduate level examination C G L C G L जो टीयर वन का एग्ज़ाम है 2023 में, मतलब पहला एग्ज़ाम होने वाला है जो 2023 वाले ईयर में जो सी जी एल का पहला एग्ज़ाम होगा इस साल का, वो आपका होने वाला है फोर्टीन ऑफ जुलाई से लेकर ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ जुलाई। आप देख सकते हैं कि फोर्टीन से लेकर ट्वेंटी सेवन यानी कि हमारा बारह से तेरह दिन के अंदर, ओ सॉरी, हमारा जो है यहाँ पे बारह से तेरह दिन के अंदर ये एग्ज़ाम भी हमारा हो जाएगा। तो हमने देखा ये पांच हमारे एग्ज़ाम है, ये हम पांचों की लिस्ट हमारे को टेबल में दिख रही है। इसमें हमें ये भी दिख रहा है कि इन कौन कौन से दिन ये एग्ज़ाम होगा। तो मेन इंपॉर्टेंट अगर आपको बताऊं तो सबसे पहले हमारा मल्टीटास्किंग का एग्ज़ाम होने वाला है नॉन टीचिंग स्टाफ के लिए। दो मई से एग्ज़ाम आपके सारे स्टार्ट हो जाएंगे। दो मई से एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाले हैं अलग अलग के लिए, अलग अलग सब्जेक्ट के लिए, अलग अलग डिपार्टमेंट जॉब्स जो भी हैं। लास्ट एग्ज़ाम हमारा यहाँ पे सी जी एल का दिखाया जा रहा है टेबल के अंदर, जो सत्ताईस जुलाई को आखिरी होगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। हालांकि एडमिट कार्ड और बाकी सारी जो डिटेल होती है वो बाद में आती है एग्ज़ाम से कुछ समय पहले ही। सपोज जैसे मानिए आपका एग्ज़ाम जैसे कि दो मई का है, जैसे यहाँ पे लिखा है सेकेंड ऑफ मई, तो आपका अप्रैल हाफ जाते जाते, जैसे कि आपका फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल क्रॉस होता है, उसके अराउंड आपका जो है वहाँ पे एडमिट कार्ड से रिलेटेड डिटेल जो है वहाँ पे आने लगती है। जब जैसे जैसे एग्ज़ाम आपका एग्ज़ाम का डेट आ रहा होता है उसके एक दो हफ्ते के पास वो चीज़ जो है आपकी आ जाती है। तो ये हमने बात कर ली अलग अलग एग्ज़ाम के स्केड्यूल की जो हमारा रहेगा। तो ये हमारे लिए अपडेट था। सो हम देख सकते हैं टेंटेटिव कैलेंडर में भी हमें जो दिखाया गया था, देखिए ये हमें टेंटेटिव कैलेंडर था, एक्चुअल कैलेंडर नहीं था, बट मोस्टली यही फॉलो होता है। पहले जो निकाला जाता है आपका कैलेंडर पूरे साल का, वही फॉलो होता है। मैं अगर इसमें बात करूँ आपकी सीजीएल की बात कर लेता हूँ मैं आप, आपसे यहाँ पे एक हम सीजीएल का एग्जाम्पल ले रहे हैं, सी एच एस एल का ले लेते हैं। चलिए देखिए यहाँ पे, यहाँ पे हमने देखा जैसे कि देखिए सी सी एच एस एल में आपका जो ये होने वाला है ट्वेंटी सिक्स ऑफ जून को। अब देखिए इसी कैलेंडर के अंदर आप अगर एग्जाम में देखेंगे यहाँ पे लिखा होगा मई जून, ये आपका लिखा है फेज़ इलेवन। देखिए मैंने जो भी बात करी आपसे वही वाली फेज़ इलेवन के लिए, जिसके फॉर्म फिलअप आपको पता है यहाँ पे सत्ताईस मार्च लिखा है टेंटेटिव, हालांकि सत्ताईस ओ सॉरी सत्रह मार्च लिखा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं सत्रह मार्च लिखा हुआ है फेज़ इलेवन के लिए, ये हम देख पा रहे हैं ये वाला, बट एक्चुअल में सत्ताईस मार्च को जो है वो क्लोज हुए थे आपके एप्लीकेशन फॉर्म। इस तरीके से आप देख सकते हैं। इसका एग्जाम बोला गया मई जून में, तो हम देखते हैं क्या एक्चुअल में इन्होंने जो बोला था कैलेंडर के अंदर कि सिलेक्शन पोस्ट एग्जामिनेशन जो है वो आपके मई जून में होंगे फेज़ इलेवन के, तो ऐसा ही हो रहा है क्या, तो वो हम एक बार देख लेते हैं। तो देखिए हम यहाँ पे तो सिलेक्शन पोस्ट एग्जामिनेशन फेज़ इलेवन का जो एग्ज़ाम है हमारा वो सही में मई जून के अंदर ही हो रहा है। देख सकते हैं आप जून के एंड में हो रहा है, नहीं जुलाई लगते लगते हो रहा है, लेकिन इतना आगे क्यों बढ़ा ये, क्योंकि हमारा हम जानते हैं कि यहाँ पे जैसे टेंटेटिव में लिखा हुआ है कि सिलेक्शन पोस्ट एग्जामिनेशन फ़ेज़ इलेवन वालों के लिए जो था वो यहाँ पे सेवनटीन्थ मार्च की जगह सत्ताईस मार्च तक फॉर्म भरे गए थे। तो उस हिसाब से हम यहाँ पे भी देख सकते हैं कि जब मई जून बोला गया है तो कहीं ना कहीं जून का एंड और जुलाई तो लगना संभव है, क्योंकि डेट यहाँ पे जब फॉर्म फिलअप में आगे बढ़ी है तो इसमें भी बढ़ी है। इस तरीके से हम देख सकते हैं यहाँ पे। और देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है मल्टीटास्किंग और नॉन टेक्निकल स्टाफ की बात करूँ, जिसके लिए सबसे ऊपर हमारा एग्जामिनेशन का स्केड्यूल दिया हुआ है notice के अंदर। इसके अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पे मल्टीटास्किंग में सबसे ऊपर जो दिया हुआ है, इसमें आप देख रहे हैं दो मई से लेके उन्नीस मई तक एग्जाम होने वाला है और दूसरा हमारा जून के अंदर होगा। तो सच में ऐसा ही हुआ है क्या, एक बार देख लेते हैं हम। मल्टीटास्किंग नॉन टीचिंग में हम देखें तो टीयर वन के एग्जाम जो हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पे फेबररी तक फॉर्म फिलअप हुए थे, एडवर्टाइजमेंट जनवरी में हुआ था तेईस के अंदर, अप्रैल में एग्जाम बोला गया यहाँ पे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अप्रैल में बोला है तो यहाँ पे मई हो गया है, तो आपके लिए और अच्छा हुआ है कि थोड़ा लेट हुआ है एग्जाम, बट मोस्टली टेंटेटिव है तो हमारा एक महीना इतना तो हमारा आसपास चल ही जाता है जब फॉर्म फिलअप में डेट भी एक्सटेंड होते हैं, ये सब हमारा देखते हुए। तो इस तरीके से हमारा पूरा ये दिख रहा है हमें notice. हमें यहाँ पे बोला भी गया है candidate are advise to visit the website regular interval, मतलब रोज़ आप जो है रोज़ जो है थोड़ा टाइम निकाल के website पर जरूर देखा करें, जिससे कि आपको जो है कोई भी अपडेट जो है आपके एग्जाम से रिलेटेड आता है, SSC से रिलेटेड, तो आपको पता लग लगता रहे। सेम इसी तरीके से हमने जैसे हमने यहाँ पे बात करी दो चीज़ों की, जैसे हमने एक बात करी यहाँ पे मल्टीटास्किंग की और एक हमने बात करी इसकी फोर्थ वाले की, यानी कि हमारे फेज़ इलेवन की, दोनों की हमने डेट देखी तो भाई टेंटेटिव जो बताई थी उसके हिसाब से ही थोड़ा आसपास ही निकला है। इसी तरीके से हम और देखें यहाँ के बाकी सारी चीज़ें तो उस हिसाब से हमारा सेम जो जैसा बताया गया था वैसे ही डेट है, थोड़ा आगे आगे ही बढ़े हैं, ऐसा नहीं हुआ है कि जो बताया गया उससे पहले एग्जाम हो रहा है। तो ये एक जो है गुड पॉइंट हम सबके लिए हो जाता है। तो यही हमारा अपडेट था इस वीडियो में, जो हमारा एग्जामिनेशन का स्केड्यूल था। तो दोस्तों इस वीडियो में हम यहीं पे टॉपिक को स्टॉप कर रहे हैं, ख़त्म कर रहे हैं। इसी अपडेट के साथ मिलेंगे आपसे नए वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।